अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और ये है दोस्तों एक entry level smartphone for entry level users जो क्या आता है redmi की तरफ से redmi 10A Pakistan की मार्केट में इसको अवेलेबल कर दिया जाएगा। तीन जी बी, चौंसठ जी बी और चार जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी दो वेरिएंट्स में किया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे और बात करेंगे कि क्या स्पेसिफिकेशन रखी गई है। आ, लेकिन राइट now जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है प्राइस के बारे में कंफर्म नहीं है। जैसे ही कंफर्म होगा मैं कमेंट सेक्शन में वो प्राइस पिन कर दूंगा। आपका जो भी ओपिनियन हो इस फ़ोन के बारे में रिगार्डिंग कोई भी इशू हो तो आप कमेंट सेक्शन में अपना जो फीडबैक है वो रिकॉर्ड करवा सकते हैं। तो अब मैं आपको ज़्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, ये है बॉक्स redmi के एंट्री लेवल फ़ोन का redmi 10A। ऊपर की साइड पे क्लियरली शेप हमें देखने को मिल रही है जहाँ पर नॉच डिस्प्ले होने वाला है। Redmi 10A को मेंशन किया गया है, Xiaomi का लोगो है। अब जिस वेरिएंट की मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ वो चार जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी वाला है, ग्रेफाइट ग्रे कलर है और इसमें और भी कलर्स मिलेंगे जिसकी आगे चल के बात करते हैं। Manufactured in Pakistan, design by Xiaomi को मेंशन किया गया है, Xiaomi China को। बजट रेंज वाला फ़ोन है तो यहाँ पर आपको वाइट कलर का बॉक्स मिलेगा। तो बॉक्स को हम ज़्यादा एक्सप्लोर नहीं करते, डायरेक्टली करते हैं रैपर को कट। फाइनली बॉक्स ओपन हो चुका है। बॉक्स को ओपन करते ही हमें ऊपर वाली साइड पे डिवाइस मिलती है जिस पर कुछ की स्पेसिफिकेशन मेंशन है, बट इसको साइड पे रखते हैं और यहाँ कोई भी लिड नहीं हमें मिलेगी। फ़ोन के नीचे एक लिड रखी गई है और जिसका साइज़ छोटा है, that mean कि यहाँ पर कोई सिलिकॉन केस होने वाला नहीं है। उसके अलावा यहाँ पर एक आपको सिम इजेक्टर टूल मिल रहा है और फिर मिलती है भाई कुछ आपको मैनुअल गाइड। और अब आपको हमारी उर्दू लैंग्वेज में पीटीए की जो डिवाइस की तस्दीक होती है उसका कुछ ब्राउशर भी मिलता है। और ऑनलाइन वारंटीज़ हो गई अब सब फ़ोन्स की, तो आपको ऑनलाइन वारंटी मिलती है, वारंटी कार्ड के साथ कोई भी आपको देखने को नहीं मिलता। उसके अलावा यहाँ बॉक्स की बात करते हैं तो एक केबल को रखा गया है। केबल स्टिल अभी अभी हमें एंट्री लेवल वाले फ़ोन्स में अभी भी जो है वो माइक्रो यूएसबी की कनेक्टिविटी मिलती है, इसको टाइप सी करने की खैर ज़रूरत है। उसके अलावा कुछ चार्जर की बात करते हैं तो चार्जर अभी छोटा बनाया है, Xiaomi का सबसे छोटा चार्जर देख रहा हूँ मैं। चार्जर की रेटिंग को भी कुछ चेक करते हैं तो यहाँ जो चार्जर है वो हमें दस वॉट का चार्जर मिलता है। That mean इस फ़ोन में कोई भी फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलती। बाकी बॉक्स में कोई कंटेंट नहीं है तो बॉक्स को रखते हैं साइड पर, डिवाइस को लाते हैं सामने और बात करते हैं डिवाइस की। बिल्ड क्वालिटी की बात करते हैं तो इस फ़ोन की जो बिल्ड क्वालिटी है वो पॉलीकार्बोनेट है रियर साइड पर। तीन कलर्स हैं इसमें, आपको graphite grey colour, chrome silver colour और blue colour, sky blue colour आपको देखने को मिलेगा। रियर पर आपको थ्री डी टेक्सचर टाइप की बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है। स्मजेस कम कैच करता है, स्क्रैच कम कैच करता है। जैसा कि एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन की हमेशा से Xiaomi की जो है बिल्ड क्वालिटी रही है वैसा ही आपको देखने को मिलेगी। रियर जो है फ्रेम एक ही उसमें बनाया गया है, आपको थोड़ा सा कर्व मिलेगा। फिंगरप्रिंट सेंसर रियर पर अवेलेबल है और एक कैमरा मॉड्यूल बनाया गया है जिसमें redmi की ब्रांडिंग है और उसके अंदर भी आपको एक कैमरा का लेआउट मिलेगा जहां पर डुअल कैमरा सेटअप और फ्लैश लाइट देखने को मिल जाती है। बटन प्लेसमेंट्स की बात करते हैं तो वॉल्यूम रॉकर कीज़ और साथ ही वॉल्यूम रॉकर कीज़ की आपको एक ऑन ऑफ की मिलेगी। ऊपर की साइड पर हैंड्स फ्री जैक है जो कि 3.5 जैक होता है। दूसरी साइड पर आपको सिम ट्रे मिलती है जिसमें आप डेडिकेटेड स्लॉट को आपको मिल जाती है, मेमोरी कार्ड एक्सटेंड कर सकते हैं। बॉटम में टाइप सी की जगह आपको माइक्रो यूएसबी मिलती है और अगेन यहाँ पर नाइन ए में भी हमें जो है माइक्रो यूएसबी मिलती थी, तो उसका सक्सेसर था, मैं टाइप सी एक्सपेक्ट कर रहा था। बॉटम की साइड पर एक माइक को रखा गया है। वेट 194 ग्राम के है। थिकनेस इस फोन की अराउंड 9 एम एम की आती है, जैसा कि एंट्री लेवल स्मार्टफोन की होती है। ऑल दो वेट इंप्लीमेंट ओके है, जैसा कि हमें जो है वो एक स्टार्टिंग लेवल के फ़ोन में देखने को मिलता है। उसके अलावा अगर डिस्प्ले की बात करते हैं तो ये टारगेटेड वो वाली ऑडियंस को होगा या उस तरह के यूज़र को होगा जिसको बहुत ज़्यादा जो है ना आ, वो एक बड़ा बैटरी बैकअप भी चाहिए, इंडोर जो है उसने आ, जो है आ, वो मीडिया कंज्यूम करना है। बड़ा डिस्प्ले है 6.53 इंचेस का, जहां पर आपको नॉच अवेलेबल मिलेगी जिसमें आपको नॉच का साइज़ भी बड़ा मिलेगा और एंट्री लेवल स्मार्टफोन है तो चिन भी आपको देखने को मिलेगी। 720p का पिक्सल है, आईपीएस पैनल और 400 का पीक brightness निट्स है। अनफॉर्चुनेट यहाँ पर कोई भी हायर रिफ्रेश रेट नहीं है, 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। राइट now अगर देखा जाए तो 9A से कुछ ज़्यादा बड़ी इंप्रूवमेंट नहीं है डिस्प्ले में और 9C वाला ही तकरीबन एक्सपीरियंस जो है वो मेरा निकल कर आता है। उसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं कुछ हार्डवेयर की तो यहाँ पर आपको 2.0 ऑक्टा कोर हार्डवेयर मिलता है जो कि मीडियाटेक Helio G25 है। 12 एन एम फैब्रिकेशन पर ये जो है बेस्ड है। पावर we are रोग 8320 वाला आपको जीपीयू देखने को मिल जाता है। उसके साथ साथ ही चार जी बी रैम और E M M C storage one two eight G B की स्टोरेज है और एक तीन जी बी रैम है और चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ आता है। M I U I twelve point five out of the box with Android 11 है। फर्स्ट एक्सपीरियंस में येस ओके है। ब्लॉटवेयर अब देखते हैं कि आगे चल के क्या काम करते हैं। ऑलरेडी जो ब्लॉटवेयर हैं वो स्नैक वीडियो या आपको एक दो गेम्स के मिलते हैं, अगर आप यूज़ नहीं करना चाहते तो उसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं। बहरहाल मैं ये कहूँगा कि एंट्री लेवल स्मार्टफोन है तो एंट्री लेवल ऑडियंस को जो है वो टारगेटेड होगा ये फ़ोन। जिन्होंने व्हाट्सएप यूज़ करना है, फेसबुक यूज़ करना है या उनको कॉलिंग के लिए चाहिए आ, या उन्होंने एक सेकेंडरी फ़ोन रखना है बिजनेस के लेन देन के लिए, या ऐसा पर्सन जो कि एक फीचर फ़ोन कीपैड वाले फ़ोन से एक ऐसा स्मार्टफोन लेना चाहता है जिसमें उसको बैटरी बैकअप भी बड़ा मिले और साथ के साथ उसको जो है ना आ, वो एक यूआई भी अच्छी मिले, तो वो redmi के जो फ़ोन्स हैं उनको ज़रूर कंसीडर करते हैं। तो फॉर दोज पीपल ये एक जो है वो टारगेटेड है। गेमिंग के लिए अगर बात करता हूँ तो जैसा कि मीडियाटेक Helio G35 की गेमिंग थी वैसी है, पबजी थर्टी एफ पी एस पे खिलाएगा तो गेमिंग के लिए मीडियाटेक Helio G85 या 80 जो है वो थोड़े से बेहतर रहते हैं ऐसे हार्डवेयर से। मतलब जो डे टू डे और कैजुअल यूजेज है वो आपको ठीक ठाक देखने को मिलेगा इस फोन के अंदर। उसके अलावा अगर कैमरास की बात करते हैं तो अगेन यहाँ भी एंट्री लेवल की स्पेसिफिकेशन है। 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, रियर पर 13 प्लस 2 मेगापिक्सल के आपको डुअल कैमरा सेटअप मिलते हैं। एआई कैमरा है, उसके साथ साथ आपको जो है वो डे लाइट की पिक्चर्स जो हैं वो बजट रेंज के फ़ोन जो होते हैं वो बिल्कुल ठीक दे देते हैं। उसके अलावा अगर हम लोग बैटरी की बात करते हैं तो यहाँ पर five thousand M H battery है, बट अगेन यहाँ पर टेन what है। मैं अट्ठारह वॉट तो एक्सपेक्ट करता हूँ कि भाई at least entry level smartphone में भी होनी चाहिए। फास्ट चार्जिंग फास्ट टाइम आ चुका है तो फास्ट चार्जिंग होनी चाहिए। ओवरऑल जो इस डिस्प्ले के साथ इसका बैकअप होगा वो ऑलमोस्ट दो दिन तो ये फ़ोन ईजिली आपके पास जो है वो टाइम निकाल देगा। बड़ी बैटरी और बड़े डिस्प्ले के साथ आपको बैकअप भी जो है वो बड़ा देखने को मिलेगा। Four G aggregation single bed मिलते हैं और सिंगल स्पीकर इस फोन के अंदर हमें देखने को मिलता है। तो ये था Redmi 10A Redmi की तरफ से एंट्री लेवल स्मार्टफोन राइट now price होती पता होता तो मैं ज़रूर कैप्शन कर देता, बट ओवरऑल एक एंट्री लेवल स्मार्टफोन है। प्राइस के बाद जो ओपिनियन होगा वो किसी न किसी वीडियो में ज़रूर इंटीग्रेट कर देंगे। जैसे ही प्राइस कंफर्म होगी हम आपको कमेंट सेक्शन में वो प्राइस को पिन कर देंगे। आपकी इस फ़ोन के बारे में जो भी राय हो बिला झिझक आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कर सकते हैं। बहरहाल मेरे बहुत सारे सेंटीमेंट्स हमेशा से Xiaomi group के साथ जुड़े रहते हैं, तो देखते हैं इसकी प्राइस क्या आती है क्या नहीं, उसके बाद अपना ओपिनियन जो है मैं दे पाऊँगा। आपको कैसी लगी ये डिवाइस और आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, कितनी प्राइस होनी चाहिए, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिएगा। बस आज की वीडियो में इतना ही है, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए रिव्यू, किसी नए कंपेरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाज़त। मैं हूँ लिबास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।